दोस्तों, फिर ये मैं एक नया टॉपिक लेके आज आपके सामने आया हूँ, है ना। ये दिख रहा है दोस्तों हमको, हमारे इधर इसको फुलेरी कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं इसको? फुलेरी, पीले फूल वाली फुले फुलेरी कहते हैं। ये दर्द नाशक भी होती है। अगर बड़े से बड़ा दर्द आपके शरीर में कहीं चोट लगी है और दर्द है और इसको आप इसका पेस्ट बना के अगर उस दर्द पे लगाते हैं तो इससे दर्द सुधर जाता है, ठीक है। ये बड़े काम की चीज़ है दोस्तों। इसकी आप इसकी लुगदी बनाएं, इसकी इस फूल की लुगदी बना करके और इसमें चांदी और पारे की गोली पकाएं। एक इसकी लुगदी बना करके बीच में पारा डाल दें, पारे की गोली, और फिर इसको आप पूट दे दें। आप दो किलो उपलों की पूट दे दें। इसमें पारे की गोली पकती है दोस्तों। देख लीजिए आप ये फूल किस तरह का है। इस तरह के फूल वाली जितनी भी आपके आपके यहाँ बूटियाँ होंगी ना, वो ला लेना और इसके फूलों की लुगदी बनाकर, फूलों पत्तों को सबको लेकर लुगदी बनाकर इसके बीच में पारा डाल के आप इसको अच्छा पकाना, ये आपकी गोली पुख्ता हो जाएगी। हो सके तो इसमें तुलसी के पत्ते भी ऐड कर देना, है ना। तुलसी के पत्ते भी ऐड कर देना, तुलसी में भी पारा पाया जाता है। और हो सके तो बबूल की फलियों की भी लुगदी इसमें बना के ऐड करके, यानी फुलेरी, तुलसी और बबूल की फली, इनकी लुगदी बनाकर पारे की गोली डाल के दो किलो उपलों की पूड़ देना, ये गोली आपकी पक जाएगी। धन्यवाद।